हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Rinku gardening में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो उन ऑडियंस के लिए है जो पॉट में strawberry grow करना चाहते हैं, पर बहुत सी कन्फ्यूजन होने के कारण वो strawberry का प्लांट लगाते ही नहीं हैं। तो आज मैं उन सभी की कन्फ्यूजन को दूर करूंगा। तो चलिए फ्रेंड, बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
Subscribe now and press the bell icon. Never.
दोस्तों, मैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश के हापुड़ ज़िले से हूं और आज ग्यारह तीन दो हज़ार इक्कीस तारीख है और हमारे यहाँ आसपास का temperature रात को लगभग अट्ठारह से बीस डिग्री और दिन का temperature करीब तीस डिग्री तक जा रहा है। दोस्तों, पहले मैं भी कंफ्यूज था कि strawberry का प्लांट हमारे क्लाइमेट में ग्रो होगा या नहीं होगा, उस पर फ्रूट आएंगे या नहीं आएंगे, लेकिन रिज़ल्ट आपके सामने है दोस्तों। तीस डिग्री temperature में भी strawberry का प्लांट healthy grow हो रहा है और उस पर फ्रूट और फ्लावरिंग भी हेल्दी है। पहले मैं भी यह पौधा केवल ट्रायल बेस पर लाया था और मैं इसमें फ्रूट लाने में भी सफल रहा। जब मैं इस पौधे को लाया था तो यह एक बहुत छोटा सा पौधा था, पर अब इसकी बेस से और भी दो तीन छोटे छोटे प्लांट निकल आए हैं। दोस्तों, मैंने इसकी कुछ एक्स्ट्रा केयर नहीं की है। जो मैं अपने गुलाब के पौधों की केयर करता हूँ उसी की तरह इसकी भी केयर की है। जैसे मैं अपने सभी पौधे ट्रांसप्लांट करता हूँ सिंपल मिट्टी और वर्मी कंपोस्ट मिलाकर, वैसे ही मैंने इसकी रिपोर्टिंग भी की थी। दोस्तों, आगे गर्मी बढ़ने वाली है। हमारे यहाँ का temperature लगभग छियालीस से सैंतालीस डिग्री तक पहुँच जाता है। दोस्तों, मैं इस प्लांट को जब तक सनलाइट में रखूँगा जब तक इसकी लीफ बर्न होना स्टार्ट नहीं हो जाती। जब इसकी लीफ हल्की हल्की ब्राउन होना स्टार्ट हो जाएंगी तो मैं उस temperature को नोट करूंगा और उसकी update आपके साथ शेयर करूंगा कि यह प्लांट कितनी गर्मी बर्दाश्त कर सकता है। और इसके बाद मैं इसे अपने शेडी प्लेस में रखूँगा जहां पर इस पर सूरज की सीधी रोशनी ना पड़े। और दोस्तों, इसका भी आगे ट्रायल बेस रहेगा कि यह हमारे यहाँ समर में नेक्स्ट सीजन के लिए बचता है या नहीं बचता है। जैसा भी रहेगा ये प्लांट, तो इसकी update मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा। और अगर आप इसकी update देखना चाहते हैं तो फ्रेंड, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।